आईए सबसे पहले हेडलाइन्स को देखते हैं यूपी में आयू चिकतसकों की आई बंपर भाली 16 दिसंबर तक होगी सीधी भरती बिहार होमियोपेथिक चिकतसक संग सीट बटवारे में फिर से गई सुप्रिम कोर्ट राजकियति बी कॉलेज पटना में च्छात्रों और कॉलेज स्टाफ के बीच वी मार पीट अभी तक जारी है तनाओ सलाम उलेकुम नाजरीन आप देख रहे हैं यूनी परेस यूनानी नियूस पोटल मैं डॉक्टर मुहमद जाहिद इकबाल आप लोगों के सामने यूनानी से मुतालिक खबरों को लेकर हाजिर हुआ हूँ उत्तर परदेश में आयोज डिपार्टमेंट में बंपर बाली आई है आपको बता दें कि उत्तर परदेश लोग सेवा आयोग ने कॉमिनेटी हेल्थ आफिसर के लिए 962 पोश्ट पर वैकेंसी निकाली है इस भरती के लिए 5, 6, 14, 15 और 16 दिसंबर को वाक इन इंटर्वी वलाया गया है इस 962 पोश्ट पर सिर्फ आयरवेद और यूनानी डॉक्टरों की बहाली होनी है लेकिन इसमें इस बात का जिक्र नहीं है कितने आयरवेद के डॉक्टरों होंगे और कितने यूनानी के लगातार सालों में उत्तर परदेश में इस तरह की बड़ी दूसरी बहाली है ज्यादा डिटेल के लिए उत्तर परदेश के पब्लिक सर्विस कमिशन का वेबसाइट देख सकते हैं ग्याद सुतरों से पता चला है कि बिहार होमियोपेथिक चिकल सक्सर्विसेज एस्विसेशन ने फिर से सीट रेशू के मामले में सुप्रीम कोट चली गई है इसके बारे में बिहार के आयूश डॉक्टरों को पता होगा कि होमियोपेथिक डॉक्टरों की संगठन ने सुप्रीम कोट में केस किया था जिसमें उनका डिमांड था के सीट रेशू 50, 30, 20 से चेंज करके आयूरवेथ होमियोपेथ को 46% जबके यूनानी डॉक्टरों को 8% किया जाए उसके बाद बिहार यूनानी डॉक्टरों की एक मात्र तंजीम Association of यूनानी Physician ने इस मामले में इंटर्वेन किया था जिसके बाद अगस 2022 में ये मामला सुप्रीम कोट ने खारिश कर दिया था सुप्रीम कोट ने एक अगस 2022 को हुए फैसले में ये कहा था कि बिहार सरकार सिड रेशू पर अलग-अलग बिंदों को नजर में रखते हुए फिर से कमेटी बनाकर फैसला करे और कमेटी का रिपोर्ट तीन मेहने में सम्मिट करे लेकिन बिहार सरकार इस मामले पर अब तक चुप्पी साधे रही और तीन मेहना गुजर जाने के बाद भी ना कमेटी बनी और ना उसका कोई फैसला सामने आया इसको देखते हुए हमियोपेथिक चिकपसक संग ने फिर से सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटकटाया है और जिसकी वज़ा इससे हो सकता है कि मौझूदा वेकिंसी पर फिर से असर पड़े इससे पहले पटना हाई कोट ने भी ये फैसला दिया था और उसमें कहा था कि बिहार सरकार कमेटी बना कर सीट की बटवारे को डिसाइड करे जिसके लिए बिहार सरकार ने कमेटी बनाई भी थी फिर उस कमेटी के दुआरा ये पास किया गया था कि जो सीट रेशू पहले से है वो बहतर है उसी को बरकार रखा जाएगा लेकिन सुप्रेम कोट के इस आदेश के बावजूद स्वास्त बिभाग इस पर क्यो बिस्तार से पिछले सब्ता हराज कितिब्वी कॉलेज पटना के प्रिंस्पल प्रोफेसर सिरी तोहित किबिया साहब के समक्ष कई सारी डिमांड लेकर पहुंचे उसके साथ ही छात्रों की भीड भी थी लेकिन उनमें से चार पांच छात्रों को अंदर बुला कर प्रिंस्पल साहब ने गंभीरता पुरवक सारी बातों को सुना और उनके हर एक डिमांड पर अपना तर्क भी दिया और जो होने वाला है उसका अशवाशन भी दिया और जो नहोने वाला है उसके बारे में दो टोक कह दिया फिर भी उन्होंने च्छातरों किसे कहा कि 5 दिसंबर तक सारे मामले को हम देखते हैं इस मसले को लेकर 5 दिसंबर के बाद बात कीजिए नेशनल स्कॉलर्शिप प्रोग्राम एन एस पी के लिए फॉर्म भरने की आखरी तारिक 30 नॉमबर तक थी और उनमेंसे बहुत सारे च्छातर जो खासकर सिकंडर के थे जिन्होंने एक्जाम दिया था और उनका रिजट नहीं आया था उसका स्कॉलर्शिप के लिए कलेम रिजेक्ट हो गया था और उनसे ये कहा गया था कि आप मार्क शिट लेकर आईए या पर्मोट कर दिया गया है ऐसा कोई पेपर लेकर आईए इसके लिए च्छातरों ने 25-26 नॉमबर को पिरिंस्पल सहब से मिले और पिरिंस्पल सहब ने कॉलेज के एसेस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर नफिस इखबाल सहब को और डॉक्टर शफात करीम सहब को बुला कर इस्टूडन के सामने बैठ कर मामले को समझने की कोशिश की और उसके बाद ये फैसला भी लिया गया कि स्टूडन को परमोट करने का एक लेटर दे दिया जाए उसके बाद फार्मेट बना दिया गया और उस फार्मेट पर स्टूडन के नाम, रजिस्शेशन नंबर और उसका रोल नंबर डाल कर सब को वहरिफाई के लिए अलग-अलग छात्रों को देने का काम कॉलेज के स्टाफ जुनेत को सूप दिया गया था स्टूडन ज्यादा थे और स्टाफ अकेला था, हो सकता है स्टाफ, इफिसियंटली काम न किया हो लेकिन छात्रों के पास भी वक्त कम था, जिसकी वज़ा से वो अपना धहर्य न रख सके और स्टाफ के साथ छात्रों का हाट टॉक हो गया बढ़ते भीड को देखकर स्टाफ वहां से उठकर आफिस गए, उसके बाद सारी भीड भी आफिस में आ गई छात्रों में से एक ने बिना नाम बताये यूनि प्रेस को बताया के आफिस में छात्रों को आते देख कॉलेज स्टाफ दानिश ने आवाज लगा कर कहा के आफिस में इतनी भीड क्यों है, सब को बाहर निकालो इतना सुनते ही छात रापे से बाहर हो गए, हाथा पाई शुरू हो गई, भीड के हाथों उनको भी मार लग गई बीज बचाओ के बाद दानिश आफिस में आ गए, आफिस में आते वक्त आफिस की कुरसी उठा कर शिशे पर दे मारा, जिससे आफिस का शिशा भी तूट गया, और उसके बाद फिर अफरा तफरी मच गई प्रिंस्पल साहब ने अपनी जहानत और जिम्मेदारे का सबूत देते हुए, मामले को अब तक संभाले हुए हैं, लेकिन अभी भी कॉलेज में छातर और स्टाफ के बीच तनाव का माहूल है, देखना ये है कि वक्त के साथ माहूल बहतर होता है या और कशिदगी बढ़ का काम आसान होगा, वरना इस तनाव के महूल में नए स्टाफ काम कर पाएंगे और नहीं छातरों का कोई काम होने वाला है, बेहतर ये है कि कोई तीसरा पक्ष इसमें पहल करे और इस पूरे घटना कर्म को हल करने की कोशिश करे, इसी तरह की खबरों को देखने के लिए हम नियर्बाद!